Raspberry Pi के ऊपर एग्जाम में एक शॉर्ट शॉर्ट क्वेश्चन आने वाला है और इसीलिए आज हम उसी का अभ्यास करेंगे। Raspberry Pi को अगर हमने कंसिडर किया तो Raspberry Pi को तुम एक पैन कार्ड साइज या क्रेडिट कार्ड साइज CPU समझ सकते हो। मतलब तुम ये अज्यूम कर सकते हो या ये समझ सकते हो कि Raspberry Pi एक बहुत ही ज़्यादा छोटे साइज का CPU है। ठीक है, अब तुम्हें ये समझने की ज़रूरत है कि माइक्रो कंट्रोलर और माइक्रो प्रोसेसर के बीच में क्या फ़र्क होता है या इनके बीच में डिफरेंस क्या है, और ये तुम्हें क्यों समझने की ज़रूरत है वो तुम्हें बाद में पता चलेगा। देखो, अगर माइक्रो कंट्रोलर की अगर हमने बात की तो micro controller is responsible for handling a single task. For example camera single task handle करता है, for example speaker single task handle करता है। और अगर माइक्रो प्रोसेसर की अगर हमने बात की तो micro processor is responsible for handling multiple tasks. ठीक है, अब जो हमारा Raspberry Pi है, जैसे कि मैंने तुम लोग को बोला कि इसको तुम एक बहुत ही ज़्यादा छोटे साइज का CPU समझ सकते हो। तो CPU अगर हमने कंसिडर किया तो CPU के अंदर मल्टीपल टास्क चलते हैं, वो सिर्फ और सिर्फ एक टास्क को हैंडल करने के लिए तो बना नहीं है, मल्टीपल टास्क वो हैंडल कर सकता है, राइट। और इसीलिए Raspberry Pi जो है that is based on micro processor. ठीक है, अब हम Raspberry Pi का आर्किटेक्चर समझते हैं, मतलब बेसिकली उसके डायग्राम का अभ्यास करेंगे। एंड बाय the way तुम इस डायग्राम को एग्जाम में ड्रॉ कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है, अब हम यहाँ से शुरू करते हैं। यहाँ पे होता है dual USB port for USB connection, right. उसके बाद यहाँ पे होता है ईथरनेट पोर्ट। अब तुम लोग कहोगे कि इसका मतलब क्या है। अब यहाँ पे मैं तुम्हें एक इमेज दिखा रहा हूँ, आपको मे भी याद होगा कि पुराने ज़माने में या कुछ साल पहले आप इस चीज़ को आपके लैपटॉप के साथ या कंप्यूटर के साथ कनेक्ट करते होंगे, राइट। और अगर टेक्निकल भाषा में मैं तुम्हें बोलूँ तो ये वो पोर्ट है और इस पोर्ट को कहा जाता है RJ45 connector for Ethernet, right. अब एक बहुत ज़्यादा ज़रूरी चीज़, जैसे कि मैंने तुम लोग को स्टार्टिंग में बोला था कि ये जो Raspberry Pi है इसका साइज़ या बेसिकली इस बोर्ड का साइज़ बहुत छोटा होता है। अब अगर इस बोर्ड का साइज़ बहुत छोटा है और ये अगर एक CPU ही है एक तरीके से, तो इसके अंदर हार्ड डिस्क भी तो होनी चाहिए, बट इसका साइज़ तो बहुत छोटा है तो इसके अंदर हार्ड डिस्क कैसे आएंगी? तो उसके लिए यहाँ पे होता है एक SD card slot और इसके अंदर SD card जाता है and that SD card acts as a secondary memory. अब तुम लोग कहोगे कि अगर SD card secondary memory है तो प्राइमरी मेमोरी कौन सी है? प्राइमरी मेमोरी के लिए यहाँ पे होता है RAM, then there is ROM and this ROM is for startup memory and उसके बाजू में यहाँ पे होता है म्यूपी, यानी कि बेसिकली तुम्हारा माइक्रो प्रोसेसर।
ओके, अब हम आगे बढ़ते हैं, दो तीन छोटी छोटी चीज़ों को समझते हैं एंड then और एक मेजर पॉइंट के ऊपर जंप करेंगे which is this 40 point GPIO। तो अभी इन सारी की सारी चीज़ों के बाद यहाँ पे होता है कैमरा मॉड्यूल, इसको तुम कैमरा पोर्ट या कैमरा स्लॉट भी कह सकते हो। एंड उसके बाद यहाँ पे होता है माइक्रो HDMI port, और ये जो माइक्रो HDMI port है वो 4K display को सपोर्ट करता है। अब इस पोर्ट के साथ या बेसिकली इस स्लॉट के साथ तुम अपने मॉनिटर को या जो भी तुम्हारा स्क्रीन है उसको यहाँ से कनेक्ट कर सकते हो। और अब उसके बाद यहाँ पे होता है USB-C type port for power supply. And अब सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ यहाँ पे होता है 40 पिन GPIO। अब तुम लोग कहोगे कि GPIO का मतलब क्या होता है? General purpose input output pins, मतलब बेसिकली यहाँ पे पिन्स होती है। ओके, अब तुम लोग ये भी कह सकते हो कि अभी इन पिन्स की ज़रूरत क्यों है या बेसिकली इसकी ज़रूरत ही क्या है। इसकी ज़रूरत इसीलिए है क्योंकि इसके वजह से आप इस बोर्ड के साथ सेंसर्स एंड एक्चुएटर्स को कनेक्ट कर सकते हो, ठीक है, इसीलिए ये चीज़ बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड अभी आखिरी में यहाँ पे होता है 3.5 mm ऑडियो जैक, यहाँ पे तुम अपना हेडफोन या माइक कनेक्ट कर सकते हो। एंड यहाँ पे होते हैं ये LEDs, ठीक है। अब ये जो Raspberry Pi है, ये Raspberry Pi एक OS के ऊपर चलता है, मतलब बेसिकली इसके अंदर एक OS use होता है और उस OS का नाम है Raspbian OS। अब ये जो OS है, this OS is open source and this OS is based on Linux। अब तुम लोग कहोगे कि ओपन सोर्स का मतलब क्या होता है? ओपन सोर्स का मतलब होता है it is freely and legally available और तुम इसको अपने हिसाब से या अपने रिक्वायरमेंट्स के अनुसार चेंज कर सकते हो। अब अगर आपको एग्जाम में पूरे मार्क्स स्कोर करना है तो उसके लिए जो नोट्स मैंने तुम्हारे लिए बनाए हैं वो नोट्स बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नोट्स के सारे के सारे डिटेल्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। और ये हमारा playlist है, इस playlist के अंदर हमने आपके लिए इस सब्जेक्ट के सारे के सारे वीडियोस अवेलेबल करा दिए है। वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दो and thank you so much for watching. Bye bye.